Hello everyone, myself Dr. Ashish SHRIVASTAVA and आज का जो लेक्चर है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज के इस लेक्चर में मैं super class Pisces के आपको एग्जाम्पल याद कराने वाला हूं। और NEET एग्जाम में अगर super class Pisces पर से जो क्वेश्चंस आते हैं वो या तो उन आठ कमेंट्स पर बेस्ड होते हैं जो हमने प्रीवियस लेक्चर में स्टडी किए, या फिर वो क्वेश्चंस जो होते हैं वो एग्जाम्पल्स पर बेस्ड होते हैं। तो दोनों चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। आपको दोनों ही क्लासेस जो super class Pisces में आती हैं उनके ऊपर आपको आठ दस कमेंट्स भी याद होने चाहिए जो मैंने आपको ऑलरेडी स्टडी करा दिए, एंड आपको एग्जाम्पल भी याद होने चाहिए। तो आज के लेक्चर में मैं आपसे डिस्कस करूंगा केवल और केवल एग्जाम्पल्स पर, यानी कि मैं आपको कुछ आसान सी कहानियां सुनाकर, कुछ आसान सी मेमोरी ट्रिक्स के थ्रू, कुछ आसान से इमेजिनेशंस के थ्रू याद कराऊंगा कि class Chondrichthyes and class Osteichthyes के एग्जाम्पल्स हम कैसे याद रख सकते हैं। उससे पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहता हूं। सबसे पहले कि एग्जाम में जब भी इन दोनों क्लासेस के एग्जाम्पल्स को लेकर क्वेश्चंस बनाए जाते हैं तो आप एक चीज़ पर गौर करेंगे कि एनसीईआरटी में हर क्लास के एग्जाम्पल्स को दिया गया है और साथ में उनके ब्रैकेट में उनका कॉमन नेम भी दिया गया है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक एग्जाम्पल बता देता हूं, जैसे कि जब आप एनसीईआरटी में क्लास Chondrichthyes को पढ़ेंगे तो वहां पर आपको देखने को मिलेगा कि एक नाम आएगा ट्राइगॉन, एंड ट्राइगॉन एक एग्जाम्पल है जिसका कॉमन नेम भी वहां पर लिखा हुआ है और वो है स्टिंग रे। ऐसे ही एक एग्जाम्पल आपको और देखने को मिलेगा कार्कैरोडॉन, एंड कार्कैरोडॉन का एक कॉमन नेम भी ब्रैकेट में लिखा होगा जिसको हम ग्रेट व्हाइट शार्क के नाम से जानते हैं। तो अब क्रिटिकल क्या हो जाता है? क्रिटिकल केवल एग्जाम्पल्स को याद रखना ही नहीं है, बल्कि उनके कॉमन नेम को भी आपको याद रखना पड़ेगा। तो आज के लेक्चर में जो इमेजिनेशंस, मेमोरी ट्रिक्स, कहानियां, स्टोरीज मैं आपको सुनाऊंगा, बहुत सिंपल सी, उनसे आप इन सभी क्लास के एग्जाम्पल्स और उनके कॉमन नेम को याद रख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का ये लेक्चर। सबसे पहले मैं बात करूंगा पहली क्लास के बारे में। super class Pisces में पहली क्लास हमने पढ़ी थी Chondrichthyes, एंड Chondrichthyes की जो एग्जाम्पल्स हैं वो आपको मैं याद कराना चाहता हूं। मैं आपको बता देता हूं कि मैं एक बहुत ही ज्यादा पसंद करने वाला इंसान हूं ऐसी कार को जिसका कलर एकदम वाइट हो, यानी कि मेरी बड़ी इच्छा है कि मैं एक ऐसी कार खरीदूं जिसका जो कलर होना चाहिए वो वाइट कलर का होना चाहिए। एंड सेकंड चीज कि वो कार जो है उसमें बहुत लग्जीरियस फंक्शंस होने चाहिए, कुछ इस तरह। देखिए आप स्क्रीन पर देखिए, तो एक ऐसी, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिख रही है, मुझे अब कहने की जरूरत नहीं है, एक ऐसी लग्जीरियस कार खरीदने की मेरी बड़ी इच्छा थी और मैं ऐसी कार को डेफिनेटली मैं ग्रेट कार बोलूंगा, द ग्रेट वाइट कार। तो एक ग्रेट वाइट कार को खरीदने की मेरी हमेशा से इच्छा थी और मैं स्टिल ट्राई करता आ रहा हूं, हमेशा से ट्राई करता आ रहा हूं, लगातार कोशिश करता रहा हूं कि ऐसी एक ग्रेट वाइट कार जो है वो मैं खरीद सकूं। तो मैंने आपको जो कुछ भी बताया, बहुत छोटी सी एक स्टोरी में अपनी इच्छा कि मैं एक ग्रेट वाइट कार को खरीदने के लिए हमेशा से ट्राई करता आ रहा हूं, तो मैं एक सेंटेंस ड्रॉ कर सकता हूं, I still try, I still try for great white car. तो I still try for great white car से आपको मैं Chondrichthyes के दो एग्जाम्पल्स और उनके दो कॉमन नेम जो साथ में दिए गए वो एटलीस्ट इजीली याद करा सकता हूं, केवल एक सेंटेंस जो आपने अभी-अभी मेरी स्क्रीन पर देखा है, I still try for great white car. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब मुझे आपको सिखाना है कि हम दो एग्जाम्पल कम से कम पहले सीखें Chondrichthyes के। तो मैं ट्राई से याद रख सकता हूं और बहुत इजीली हम ट्राई से याद रख सकते हैं। क्या याद रख सकते हैं? ट्राइगॉन। तो ये एक एग्जाम्पल है ट्राइगॉन, तो मैंने ट्राई से लिख दिया ट्राइगॉन। एंड इसके जस्ट पहले जो लेटर आ रहा है वो है स्टिल, तो मैं स्टिल से ट्राइगॉन का जो कॉमन नेम है वो आपको याद करा सकता हूं। इसको हम स्टिंग रे कहते हैं। तो देखिए बहुत सिंपल कर दिया आपके लिए एग्जाम्पल। तो पहला एग्जाम्पल हमने सीख लिया, I still try for great white car के स्टिल से स्टिंग रे जो कि कॉमन नेम है, ट्राई से हमने याद रखा ट्राइगॉन यानी ट्राइगॉन का, तो ट्राइगॉन जिसका कॉमन नेम स्टिंग रे है ये हमने इजीली याद रख लिया। चलिए दूसरा एग्जाम्पल हम इस सेंटेंस से कैसे सीख सकते हैं। तो दूसरा एग्जाम्पल में मैं आपको बता देता हूं, हमें अब कार से याद रखना है, कार से आपको याद रखना है Carcharodon, C A R C H A R O D O N. तो हमने कार से याद रखा कार्कैरोडॉन। एंड आपको ग्रेट वाइट से याद रखना है, ग्रेट वाइट को एक साथ ले लेते हैं, और ग्रेट वाइट से आपको याद रखना है कार्कैरोडॉन का जो कॉमन नेम है और एनसीईआरटी में दिया गया है तो वो है ग्रेट वाइट शार्क। तो ग्रेट वाइट कार से आपने याद रखा क्या? ग्रेट वाइट से याद रखा ग्रेट वाइट शार्क।
एंड कार से आपने क्या याद रखा, कारकैरोडॉन। तो देखिए दो एग्जाम्पल यहाँ पर आपने इजीली सीख लिए एक छोटी सी कहानी या स्टेटमेंट से। I still try for great white car, तो स्टिल मतलब stingray, try for trygon, trygon का नाम स्टिंगरे है या स्टिंगरे का नाम ट्राइगॉन है, एक ही बात है। एंड ग्रेट व्हाइट कार में कार से आपने नाम याद रखा कारकैरोडॉन, और उसका कॉमन नेम है ग्रेट व्हाइट से आपको याद रखना ग्रेट व्हाइट शार्क। तो I still try for great white car से आपने दो एग्जाम्पल जो Chondrichthyes के हैं वो आपने बहुत इजीली याद रख लिए। चलिए आपको मैं एक एडिशनल इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं। आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ट्राइगॉन को हम एक और भी स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक्स से जानते हैं, यानी कि ट्राइगॉन जो है उसकी एक खासियत होती है कि ये अपनी बॉडी में, ये अपनी बॉडी में कुछ स्पेसिफिक पॉइजनस स्टिंग्स रखता है। तो हम लिख सकते हैं कि ये क्या रखता है, पॉइजन स्टिंग। तो ट्राइगॉन को हम स्टिंगरे कहते हैं और इसके जो स्टिंग्स होते हैं वो पॉइजनस होते हैं, यानी कि उनमें जहर पाया जाता है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है NEET के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं आपसे बात करूं तो आपको हमेशा याद रखना है कि I still try for great white car में स्टिल मतलब स्टिंगरे है, ट्राई फॉर ट्राइगॉन है, और ट्राइगॉन या स्टिंगरे एक ऐसा फिशेस का एग्जाम्पल है Chondrichthyes क्लास की जिसमें आप देखेंगे कि इनके पास पॉइजनस स्टिंग प्रेजेंट होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। चार एग्जाम्पल हमें टोटल याद रखने हैं Chondrichthyes क्लास के। दो एग्जाम्पल तो आपने याद रख लिए, अब बाकी दो एग्जाम्पल को याद रखने के लिए एक फिर छोटा सा इवेंट, एक फिर छोटी सी कहानी मैं आपको सुनाता हूं। अगली मेरी जो छोटी सी कहानी है उसमें मैं आपको बता देता हूं कि मेरा एक और शौक भी है। मुझे एक ग्रेट वाइट कार को खरीदना था, इसके लिए मैं हमेशा से ट्राई करता आ रहा था। तो आपने एक सेंटेंस ड्राइव किया, I still try for great white car. अब मेरा दूसरा शौक आप सुन लीजिए कि मुझे डॉग बहुत पसंद है। डॉग्स जो हैं वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, स्पेशली ऐसे डॉग्स जो बहुत इंटेलिजेंट हो, एकदम कपड़े पहनते हो जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, न्यूज़पेपर पढ़ते हो, और जिनका आईक्यू बहुत अच्छा हो इंसानों के जैसा। तो मुझे डॉग बहुत पसंद है। और स्पेशली मैंने सुना है कि जो स्कॉटलैंड के डॉग होते हैं, यानी स्कॉटिश डॉग, स्कॉटलैंड के, स्कॉटलैंड के जो डॉग होते हैं वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं, बहुत ज़्यादा कह सकते हैं कि, अ, होशियार होते हैं। तो अल्टीमेटली मैं स्कॉटलैंड के डॉग को ख़रीदना चाहता था, ये भी मेरा एक शौक था। और मैं इसको ख़रीदने से पहले ये जानना चाहता था कि ये जो डॉग है वो आखिर कितने रुपए में आएगा, यानी कि इसकी प्राइस क्या होगी, ठीक है ना। तो बहुत दिनों तक मैंने इंडिया में रहते हुए ये ट्राई किया कि मैं स्कॉटलैंड के डॉग की जो कीमत है, जो प्राइस है, वो मैं पता करूं, लेकिन इंडिया की कई वे-, वेरियस डिस्ट्रिक्ट में या कह सकते हैं स्टेट्स में जाने के बाद मुझे पता चला कि किसी को नहीं पता कि स्कॉटलैंड के डॉग की एक्चुअल कीमत क्या होगी। फिर मैं एक बार घूमने के लिए इंडिया में ही चंडीगढ़ जाता हूँ, पंजाब।
और जब मैं इंडिया के चंडीगढ़ जाता हूँ, पंजाब में जाता हूँ, तो मुझे वहाँ पर घूमते फिरते हुए वही कुत्ता दिखता है जो मैं खरीदना चाहता था, यानी स्कॉटलैंड का डॉग। और यहाँ तक कि उसकी कीमत भी वहाँ पर उस डॉग के साथ एक प्राइस टैग लगा हुआ था और उसमें उसकी कीमत भी लिखी हुई थी कि वो कितने रुपए का होगा, दस हजार रुपए का। तो मैंने चंडीगढ़ में पहली बार ऐसा हुआ जब मैंने स्कॉटलैंड के डॉग की कीमत को देखा और मुझे इसकी कीमत बहुत ज़्यादा लगी और फिर मैंने सोचा कि चलो इसको यार ख़रीदने का जो प्लान है उसको हम कैंसिल कर देते हैं। तो मेरी इस स्टोरी में आपने क्या देखा कि स्कॉटलैंड का डॉग मुझे बहुत पसंद था, जो बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, और उनकी कीमत जानने के लिए मैंने काफ़ी कोशिश की, लेकिन आखिरी में जब मैं चंडीगढ़ घूमने गया तब वहाँ पर मुझे पहली बार पता चला कि स्कॉटलैंड के डॉग की कीमत क्या होती है, क्योंकि वहाँ पर एक स्कॉटलैंड का डॉग बैठा हुआ था और उसके पास एक प्राइस टैग लगा हुआ था जिसमें उसकी कीमत लिखी हुई थी। दैट मीन्स कि I saw price of Scotland dog in Chandigarh. तो मैंने एक नया सेंटेंस यहाँ पर ड्राइव कर दिया, I saw price of Scotland dog in Chandigarh. तो अब मैं आपको अगले दो एग्जाम्पल याद कराने वाला हूं क्लास Chondrichthyes के, तो बहुत इंटरेस्टिंग है, आप देखते चलिए बस। अब सबसे पहले हमें याद रखना है कि I saw price of Scotland dog in Chandigarh में हम इनिशियल दो तीन लेटर्स को लेकर हम ट्रिक को ड्राइव करते हैं। आपको प्राइस से याद रखना है प्रिस्टिस या प्राइस्टिस। तो मैंने आपको पहला एग्जाम्पल जो बताया प्राइस से, प्राइस्टिस या प्रिस्टिस, जो कि किसका एग्जाम्पल है, Chondrichthyes का। तो ये एक फिश का नाम है प्रिस्टिस। आपको बता दूं इसको कॉमनली हम लोग सॉ फिश के नाम से भी जानते हैं। तो इसका जो प्रिस्टिस का कॉमन नेम है that is the saw fish. तो पहला एग्जाम्पल तो हमने यहां पर निकाल लिया इस सेंटेंस से। ये हमारा कौन से नंबर का एग्जाम्पल हो गया, थर्ड नंबर का, क्योंकि दो एग्जाम्पल हम ऑलरेडी सीख चुके हैं। आई स्टिल ट्राई में still for stingray and try for trygon, ये हमारा पहला एग्जाम्पल था। And I still try for great white car, तो कार से कार्कैरोडॉन आपने याद रखा और उसका ही कॉमन नेम है ग्रेट व्हाइट शार्क, ये दूसरा एग्जाम्पल था। और तीसरा एग्जाम्पल आपने मेरे इस स्टोरी से फिर से निकाला कि प्राइस से आपने याद रखा प्रिस्टिस एंड सौ से आपने याद रखा सॉ फिश। अब आपको याद रखना है कि स्कॉटलैंड डॉग से भी हम लोग कुछ लोग कुछ चीजें निकाल सकते हैं। जैसे स्कॉटलैंड से आपको निकालना है स्कोलियोडॉन, तो स्कोलियोडॉन जो है वो एक Chondrichthyes फिश का एग्जाम्पल है और डॉग से आपको याद रखना है इसको हम कॉमनली डॉग फिश के नाम से जानते हैं। तो देखिए कितना इजी हो गया, बिल्कुल मिलते जुलते नाम है जो आपके स्टेटमेंट में आपने निकाले हैं। तो ये हमारा फोर्थ नंबर का एग्जाम्पल हो गया। स्कॉटलैंड से आपने नाम याद रखा स्कोलियोडॉन, जो एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, और उसको कॉमनली हम लोग डॉग फिश के नाम से जानते हैं। और यहाँ पर चंडीगढ़ जो है वो आपको याद दिलाएगा कि आप ये निमोनिक्स जिस पर्पस से याद रखे हैं वो एक्चुअली में किसको बिलोंग करता है। तो आप चंडीगढ़ से याद रखें कॉन्ड्रिच तो Chondrichthyes के आपको चार एग्जाम्पल्स अब यहाँ पर याद हो चुके हैं, केवल दो छोटी छोटी सी स्टोरीज से। पहली स्टोरी मैंने क्या बताई, मुझे व्हाइट कलर की कार बहुत पसंद थी, एक ऐसी कार जो बहुत एडवांस हो, बहुत ज़्यादा लग्जीरियस हो, जिसे मैंने बोला ग्रेट वाइट कार, उसके लिए मैं हमेशा से ट्राई करता आ रहा हूँ। तो I still try for great white car से आपने याद रखे दो एग्जाम्पल। एंड सेकंड छोटी सी मेरी स्टोरी मैंने आपको सुनाई कि मुझे स्कॉटलैंड के कुत्ते बहुत पसंद हैं, क्योंकि स्कॉटलैंड के जो डॉग होते हैं वो काफ़ी इंटेलिजेंट होते हैं और मैं उनकी कीमत जानना चाहता था। फिर मैं चंडीगढ़ घूमने गया और वहाँ पर मुझे पहली बार स्कॉटलैंड का डॉग देखा जिसकी कीमत उस कुत्ते के साथ प्राइस टैग के फॉर्म में लगी हुई थी। तो मैंने यहाँ पर एक सेंटेंस ड्राइव किया, I saw price of Scotland dog in Chandigarh. यहाँ पर आपने दो और एग्जाम्पल्स को सीखा क्लास Chondrichthyes के। तो फाइनली अब हम एनसीईआरटी पर वापस आते हैं। आप जब एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो आपको चार एग्जाम्पल देखने को मिलेंगे, आपको क्लास Chondrichthyes के चार एग्जाम्पल देखने को मिलेंगे। तो मैं आपको बता देता हूं, एकदम याद करा देता हूं आपको चार एग्जाम्पल जो क्लास Chondrichthyes के याद रखना है, पांचवा नहीं रखना है, चार ही रखना है। नंबर वन आपको याद रखना है ट्राइगॉन। ट्राइगॉन को हम स्टिंगरे के नाम से जानते हैं, स्टिल ट्राई से आपको याद रखना है। सेकंड एग्जाम्पल जो आपको याद रखना है कार्कैरोडॉन, और कार्कैरोडॉन को हम ग्रेट व्हाइट शार्क के नाम से जानते हैं, शॉर्टली लिख दिया मैंने। थर्ड एग्जाम्पल जो आपको याद रखना है वो आपको याद रखना है प्रिस्टिस, और प्रिस्टिस को हम लोग किस नाम से जानते हैं तो आपने अभी अभी देखा है, इसको हम सॉफिश के नाम से जानते हैं। और फिर आपने देखा नेक्स्ट जो बड़ा सिंपल है स्कोलियोडॉन, स्कॉटलैंड से याद रखा, और इसको हम लोग डॉग से यानी कि डॉग फिश के नाम से जानते हैं, स्कॉटलैंड डॉग से आपने याद रखा डॉग फिश। तो ये चार एग्जाम्पल्स आपको एनसीईआरटी में दिए गए हैं क्लास Chondrichthyes के, जो ट्रू फिशेज हैं, जो कार्टिलेज का एंडोस्केलेटन रखती हैं। और आपको याद रखना ये सभी की सभी एक्सक्लूसिवली मरीन है, क्योंकि मैंने आपको बहुत पहले ही बता दिया था अपने फर्स्ट लेक्चर में कि जितनी भी ये फिशेज हैं they are marine, यानी ये एक्सक्लूसिवली मरीन फिशेज हैं। ये केवल और केवल आपको कहाँ देखने को मिलेंगी, मरीन वाटर में। और क्लास किस क्लास को बिलोंग करती है तो आपका आंसर होगा Chondrichthyes को बिलोंग करती हैं। अब आपको याद रखना है कि एनसीईआरटी ने इनमें से चार में से दो फिशेस के आपको डायग्राम्स दिए गए, यानी कि चार में से दो फिशेस के आपको पिक्चर्स देखने को मिलेंगे जो एनसीईआरटी में दिए गए हैं। तो आप एकदम याद रख लीजिए कि पहली फिश जो ए करके यहां पर आपको दिख रही है ये स्कोलियोडॉन है। तो चार में से दो फिशेस के हमें एग्जाम्पल के साथ साथ क्या याद रखना है, उनके डायग्राम। तो स्कोलियोडॉन जो है वो पहली वाली फिश है जो आपको ऊपर दिख रही है, एंड सेकंड नीचे जो आपको फिश दिख रही है जिसको हम लोग बोलते हैं प्रिस्टिस और इसको सॉफिश के नाम से भी जानते हैं, ये आपको सेकंड डायग्राम में दिखाई दे रही है, तो इसको हम नाम दे सकते हैं कि ये प्रिस्टिस है, जिसको हम क्या कहते हैं, सॉफिश के नाम से भी जानते हैं। एंड स्कोलियोडॉन को हम लोग किस नाम से भी जानते हैं, डॉग फिश।
तो यहाँ पर अब आपको अभी तक जो मैंने कंटेंट डिलीवर्ड किया है इसमें केवल आपको क्या याद रखना है, चार एग्जाम्पल Chondrichthyes के और उसमें से दो एग्जाम्पल यानी कि स्कोलियोडॉन और प्रिस्टिस के डायग्राम्स जो एनसीईआरटी में दिए गए उनको आप अपने दिमाग में अपनी आंखों के सामने कैप्चर कर लीजिए, क्योंकि इनमें से किसी भी फिश का डायग्राम देकर आपसे पूछा जा सकता है कि इनमें से ये किस फिश का डायग्राम है, तो वो क्वेश्चन भी आपसे बनना ज़रूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमने एक चरण पूरा किया। हमने अपने आज के लेक्चर में Chondrichthyes फिशेस के एग्जाम्पल्स को बहुत ही सिंपल तरीके से समझ लिया। चार एग्जाम्पल हैं, फिर से आपको बता देता हूं। I still try for great white shark, I still try for great white car, तो वहां पर आपने याद रखा स्टिल से स्टिंगरे, ट्राई से ट्राइगॉन, ग्रेट वाइट से ग्रेट वाइट शार्क और कार से कार्केरोडॉन, ठीक है ना, और पेयर में वो एग्जाम्पल्स हैं। फिर आपने सेकंड स्टेटमेंट पढ़ा कि I saw price of Scotland dog in Chandigarh, तो वहां पर आपने सौ से याद रखा सौ फिश, ठीक है ना, और उसके बाद आपने देखा कि आपने प्राइस से याद रखा प्रिस्टिस, स्कॉटलैंड से याद रखा स्कोलियोडॉन और आपने डॉग से याद रखा डॉग फिश। अब हम बात करते हैं एग्जाम्पल ऑफ Osteichthyes. Osteichthyes के एग्जाम्पल्स भी आपको याद रखने हैं और ये आपको मैं बता देता हूं कि इनके एग्जाम्पल्स अब थोड़े से और ज़्यादा क्रिटिकल हैं, क्योंकि यहाँ पर जो भी एग्जाम्पल्स Osteichthyes क्लास के दिए गए हैं वो तीन डिफरेंट कैटेगरीज में क्लासीफाइड किए गए हैं। सबसे पहले आप देखेंगे मरीन, तो आपको याद रखना है कि Osteichthyes एक ऐसी क्लास है जिसमें आने वाली जो फिशेज होती हैं वो मरीन भी हो सकती हैं, वो फ्रेश वाटर में रहने वाली भी हो सकती हैं, और यहाँ तक कि उनको हम एक्वेरियम में भी रख सकते हैं, यानी कि वो एक्वेरियम पर्पस में भी यूज़ की जाती हैं, ठीक है ना। तो मरीन फिशेस भी हैं, फ्रेश वाटर भी हैं, एक्वेरियम भी हैं। तो हमें तीनों डिफरेंट कैटेगरीज के एग्जाम्पल अब Osteichthyes में याद रखने होंगे, यानी कि क्लास Osteichthyes में जो मरीन फिशेस हैं उनके अलग एग्जाम्पल याद रखने हैं, जो फ्रेश वाटर फिशेस उनके अलग एग्जाम्पल याद रखने हैं, और जो एक्वेरियम फिशेस हैं उनके एग्जाम्पल भी आपको सेपरेटली याद रखने हैं। तो मैं आपको सबसे पहले तो दो चीज़ें याद करा देता हूं। मरीन फिशेस में आप एक नाम याद रखिए एक्सोक्वाइटस, जिसको हम फ्लाइंग फिश भी कहते हैं, और दूसरा याद रखिए हिप्पोकैम्पस, जिसको हम सी हॉर्स कहते हैं। और बिलीव कीजिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। NEET एग्जाम में तीन से चार बार केवल सी हॉर्स को लेकर क्वेश्चन आ चुके हैं और हम लोग सी हॉर्स को लेकर कई बार बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आपको बिल्कुल ये चीज़ याद रखना है कि सी हॉर्स जो है that is the common name of hippocampus, and hippocampus या सी हॉर्स कुछ और नहीं है, कोई मैमल्स नहीं है, बल्कि ये एक ट्रू फिश का एग्जाम्पल है जिसकी क्लास है Osteichthyes और ये एक मरीन फिश है। अगर आपने इतना याद रख लिया तो आपसे कभी भी वो क्वेश्चन जो सी हॉर्स पर से आपसे पूछा जाएगा वो बन जाएगा। तो हम आपको बता देते हैं कि जब हम मरीन फिशेस की बात करते हैं, यानी समुद्र में रहने वाली मछलियों की, तो आपके एनसीईआरटी सिलेबस में एक चैप्टर है animal husbandry. Actually animal husbandry एक चैप्टर का पार्ट है जिसको हम strategies for enhancement of food production के नाम से जानते हैं, और enhancement of food production chapter में एक पार्ट है जिसको हम एनिमल हस्बेंड्री कहते हैं। और वहां पर जब आप पिसीकल्चर पढ़ते हैं, मत्स्य पालन। तो वहाँ पर भी आपको कुछ एग्जाम्पल एनसीईआरटी ने दिए हैं जो मरीन फिशेस के एग्जाम्पल हैं। तो आज मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर हम Osteichthyes के एग्जाम्पल को तो याद करेंगे ही, एज वेल एज हम उन मरीन फिशेस के एग्जाम्पल को भी एनसीईआरटी में वहाँ से उठाकर यहाँ ले आते हैं जो कि पिसीकल्चर में डिस्क्राइब्ड किए गए हैं। तो मैं आपको एक छोटा सा निमोनिक्स देता हूँ जिससे आपको वो सभी एग्जाम्पल एटलीस्ट याद हो सके जो मरीन फिश के हैं। तो एक लड़की है जिसका नाम है मैरी, और मैरी एक इंश्योरेंस, इंश्योरेंस एजेंट है, यानी कि मैरी जो है वो इंश्योरेंस एजेंट है। तो मैंने यहाँ पर एक मैरी नाम की लड़की को लिया है और मैरी इंश्योरेंस कंपनी में एजेंट का काम करती है। और मैरी क्या कहती रहती है सभी से, जो भी उसको रास्ते में कोई भी जेंटलमैन मिलता है तो उससे वो एक ही बात बोलती है, hi sir please make policy, please make policy. तो मैरी ने क्या कहा, hi sir please make policy. तो अगर आप इतना सा याद रख लेते हैं मैरी का ये स्टेटमेंट, तो आपको मरीन फिशेस के वो सभी एग्जाम्पल याद हो जाएँगे जो एनसीईआरटी में दिए गए हैं। तो देखिए मैरी से याद रखना है, हम मरीन फिशेस की बात कर रहे हैं। हाई से आपको याद रखना है एक ऐसी मरीन फिश जिसका एग्जाम्पल आपके एनसीईआरटी में पिसीकल्चर में दिया गया, हिल्सा। सर से आपको याद रखना है सरडाइन। प्लीज से आपको याद रखना है पॉम्फ्रेट। मेक से आपको याद रखना है मैकरेल। और यहाँ पॉलिसी अगर आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, नहीं लिखना चाहें तो कोई दिक्कत नहीं, आप इसको मिटा भी सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर आप चाहें तो इसको थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ मैं निमोनिक्स को, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाय सर मेक पॉलिसी, अगर मैं इतना लिखूं तो भी ये निमोनिक्स में पूरे नाम याद रख सकता हूँ। हाय सर मेक पॉलिसी, थोड़ा सा मैं चेंज कर रहा हूँ अपने निमोनिक्स में। तो हाय सर मेक पॉलिसी, इससे भी आप याद रख सकते हैं, हाई से हिल्सा, सर से सरडाइन, मेक से मैकरेल, और पॉलिसी से आपको एक नाम याद हो जाएगा पॉम्फ्रेट। तो आपको प्लीज लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपने कितने नाम याद रखे, one hilsa, second sardine, third number पर मैकरेल एंड फोर्थ नंबर पर आपने नाम याद रखा पॉम्फ्रेट। तो Mary said hi sir make policy, तो hi for hilsa, sir for sardines, make for mackerel और पॉलिसी फॉर पॉम्फ्रेट। तो यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ कि ये चार नाम आपको मिल जाएँगे जब आप पिसीकल्चर पढ़ेंगे एनसीईआरटी में। और दो नाम यहाँ पर दिए गए हैं जो बिल्कुल डिफरेंट हैं, एक एक्सोकॉइटस है जो फ्लाइंग फिश के नाम से जाना जाता है और एक हिप्पोकैम्पस है जिसको हम सी हॉर्स कहते हैं। तो आपको टोटल कितनी मरीन फिशेस के नाम याद रखने होंगे अगर आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करना चाहते हैं जो मरीन फिश के ऊपर से आएगा, स्पेशली एग्जाम्पल को लेकर, तो छह एग्जाम्पल हमें याद रखने हैं। दो एग्जाम्पल तो जो आपके इसी चैप्टर में दिए गए हैं, यानी कि एक एक्सोकॉइटस जिसको हम फ्लाइंग फिश कहते हैं, तो हमने पहला लिख लिया एक्सोकॉइटस, जिसको हम फ्लाइंग फिश के नाम से जानते हैं। दूसरा याद रखिए हिप्पोकैम्पस, जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बार बार हिंट कर रहा हूं, और इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, सी हॉर्स के नाम से जानते हैं। फिर उसके बाद मैंने एक छोटा सा निमोनिक्स दिया जिससे आपको वो एग्जाम्पल याद हो सकें जो पिसी कल्चर में दिए गए एनिमल हस्बेंड्री के। तो वहां पर मैरी से याद रखें आप लोग, मरीन फिशेस की बात हो रही है, हाई से यहां पर स्टार्ट होता है हमारा निमोनिक्स, और हिल्सा। सर से याद रखें आप सरडाइंस, मेक से याद रखें मैकरेल, मैकरेल, ठीक है ना, एंड पॉलिसी से याद रखें पॉम्फ्रेट। चलिए, तो ये छह एग्जाम्पल हैं मरीन फिशेस के जो आपको याद रखने होंगे NEET के पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे वो यहाँ दिए गए हों चाहे वो कहीं और दिए गए हों। और इनमें से दो नाम ऐसे हैं जिनके आपको कॉमन नेम भी याद रखना है, एक्सोकॉइटस यानी फ्लाइंग फिश होता है और हिप्पोकैम्पस यानी सी हॉर्स होता है। अब मैं बात करता हूं Osteichthyes क्लास के ही ऐसी फिशेस के बारे में जो फ्रेश वाटर में रहने वाली हैं। तो यहां पर तीन नाम एनसीईआरटी में दिए गए हैं इस चैप्टर में। लेवियो जिसको हम रोहू कहते हैं, जिसको लेवियो रोहिता भी बोला जाता है, कतला जिसको कतला कतला भी कहा जाता है, एंड क्लैरियस जिसको मागुर के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। तो यहां पर मैं आपको बता देता हूं कि कुछ एग्जाम्पल Osteichthyes क्लास के जब आप स्टडी करेंगे तो फ्रेश वाटर फिशेस के दिए गए हैं, वो तीन है। ये तीन नाम यहां पर दिए गए हैं, वन टू एंड थ्री। अब उसके अलावा जब आप पिसी कल्चर पढ़ेंगे तो वहां पर भी कुछ फ्रेश वाटर फिशेस के एग्जाम्पल आपको पढ़ने होंगे। तो उसके लिए एक और निमोनिक्स है मेरे पास, आप दोनों को ऐड करके याद रख सकते हैं। टोटल जितनी भी आपको याद रखनी है Osteichthyes क्लास में आने वाली फ्रेश वाटर फिशेस की एग्जाम्पल्स, तो मैं आपको एक निमोनिक्स दे रहा हूं, fresh roti eaten by common cat. तो ये छोटा सा एक सेंटेंस है, fresh roti eaten by common cat. तो देखिए यहाँ पर आपको कैसे याद रहेंगे फ्रेश वाटर फिशेस के एग्जाम्पल। तो फ्रेश रोटी में आपको फ्रेश से क्या याद रखना है, तो आप बिल्कुल याद रख सकते हैं फ्रेश से फ्रेश वाटर फिशेस की बात हो रही है, जैसे कि वहां पर मैरी से याद रखा था आपने कि मरीन फिशेस की बात हो रही है, तो fresh for fresh water fishes. उसके बाद आपको रोटी से याद रखना है रोहू, और रोहू यहां पर भी दिया गया है जिसको हम लेवियो कहते हैं। उसके बाद आपको याद रखना है कॉमन से कॉमन कार्प, जो आपको देखने को मिलेगा एनसीईआरटी में, ये बिल्कुल एग्जाम्पल दिया गया है। और कैट से आपको याद रखना है कतला, जिसको हम लोग इस तरीके से भी लिखते हैं कतला कॉमनली। तो आप टोटल अब एग्जाम्पल एक्यूमुलेट कर दीजिए जो फ्रेश वाटर फिशेस के आपको एग्जाम्पल याद रखना है। वन, पहला आप नाम याद रखें कौन सा, रोहू। रोहू का ही एक और नाम चलता है लेवियो, एक एग्जाम्पल हो गया। दूसरा आप याद रखें जो बहुत इजी है, कॉमन कार्प।
तीसरा एग्जाम्पल आप याद रखें कतला, जिसको के ए टी एल ए से भी लिखा जाता है जब हम इसको कॉमन नेम में लिखते हैं। एंड फोर्थ नंबर पर आपको जो नाम याद रखना है वो हो गया क्लैरियस। तो एक ऐसा नाम है जो हमारे निमोनिक्स में नहीं आता, वो है क्लैरियस, जो आपको सेपरेटली याद रखना है। अदरवाइज आपको तीन नाम बहुत इजीली याद हो जाएंगे, रोहू, कॉमन कार्प और कतला। एंड फोर्थ नाम आपको याद रखना है क्लैरियस। इसके अलावा आपको कोई भी फ्रेश वाटर फिशेस के एग्जाम्पल याद रखने की जरूरत नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Osteichthyes के एग्जाम्पल्स को जब हम पढ़ेंगे तो तीसरी कैटेगरीज में एग्जाम्पल दिए गए हैं एक्वेरियम फिशेस के, यानी कि ऐसी फिशेस जिनको एक्वेरियम पर्पस में हम लोग यूज करते हैं। और एक्वेरियम फिशेस के एग्जाम्पल को याद रखने के लिए मैं आपको फिर एक छोटी सी स्टोरी सुना रहा हूँ। बहुत छोटी सी स्टोरी है। ये दोनों बच्चे आपस में क्यों लड़ रहे हैं, इनको बेटा कहूँगा मैं क्योंकि ये बहुत छोटे हैं, मेरे बच्चे की तरह हैं, तो मैं कहूँगा ये बेटा जो है वो आपस में फाइट कर रहे हैं। ये बेटा जो है, दोनों के दोनों बेटा, वो आपस में क्यों फाइट कर रहे हैं? एंजल पत्नी के लिए। ये दोनों चाहते हैं कि इनकी जो पत्नी मिले इनको वो एंजल पत्नी हो। तो मैं यहां पर एक स्टेटमेंट राइट कर, कर सकता हूं, बेटा फाइट फॉर एंजल पत्नी। तो बेटा फाइट फॉर एंजल पत्नी से मैं वो सभी एग्जाम्पल आपको निकाल के बता सकता हूं जो Osteichthyes क्लास में ऐसी ट्रू फिशेस के एग्जाम्पल हैं जिनको हम एक्वेरियम पर्पस में यूज करते हैं। तो यहां पर आपको बता देता हूं, बहुत सिंपल है। बेटा से आपको याद रखना है B E double T A, betta. Betta एक एक्वेरियम पर्पस में यूज होने वाली Osteichthyes फिश का एग्जाम्पल है और उसको कॉमनली आप फाइट से याद रखें, इसको हम फाइटिंग फिश के नाम से भी जानते हैं, बहुत लड़ाई करती है। तो बेटा जो है वो फाइटिंग फिश का एग्जाम्पल है, फाइटिंग फिश का ही नाम है। तो बेटा का कॉमन नेम क्या है? Fighting fish. और एंजल पत्नी से आपको कैसे याद रखना है? तो पत्नी से आपको याद रखना है टेरोफाइलम। पत्नी से हमें क्या याद रखना है? Pterophyllum. This is why. And angel से आपको याद रखना है टेरोफाइलम का जो कॉमन नेम होता है, जो मैं यहां पर लिख रहा हूं, इसको हम लोग एंजल फिश के नाम से भी जानते हैं। ये काफी सुंदर होती है, ठीक है ना, एक्वेरियम पर्पस में यूज की जाती है। तो बेटा फाइट फॉर एंजल पत्नी से आपने याद रखिए एग्जाम्पल ऑफ Osteichthyes फिशेज जो स्पेशली बिलोंग करती हैं एक्वेरियम कैटेगरीज में। तो एक्वेरियम फिशेज जो है उनके एग्जाम्पल आपको दो ही याद रखने हैं जो एनसीईआरटी में दिए गए। नंबर वन बेटा, जिसको हम फाइटिंग फिश कहते हैं, एंड सेकंड is Pterophyllum, जिसको हम एंजल फिश के नाम से जानते हैं। तो अब मैं आपको बता देता हूं कि यहां पर यानी कि क्लास Osteichthyes में भी आपको दो फिशेस के डायग्राम दिए गए हैं एनसीईआरटी में। तो आपको याद रखना है कि जो डायग्राम ए है वो आपको वैसे भी एकदम हिप्पो टाइप का लग रहा है, हिप्पोपोटामस टाइप का लग रहा है। तो this is diagram of hippocampus. तो आप याद रखिए फर्स्ट डायग्राम जो है वो हिप्पोकैम्पस का है, जबकि डायग्राम बी जो दिया गया है वो कतला का दिया गया। अब इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि हिप्पोकैम्पस जो है वो मरीन फिश है, यानी कि ये जो मछली आपको दिख रही है अगर इसका डायग्राम आ जाता तो आप याद रखिए ये मरीन फिश है, क्योंकि हमने पढ़ा हुआ है कि सी हॉर्स या हिप्पोकैम्पस जो है वो मरीन फिश का एग्जाम्पल है और Osteichthyes क्लास में आता है, तो ये मरीन फिश है। और जबकि ये वाली फिश की हम बात करें जिसको हम कतला कह रहे हैं, तो आप याद रखिए ये फ्रेश वाटर है, क्योंकि हमने पढ़ा हुआ है कि रोहू यानी लेवियो है ना, कॉमन कार्प, कतला, कतला एंड क्लेरियस जिसको मागुर कहते हैं, these all are example of fresh water fishes. तो अल्टीमेटली आपको यहाँ पर दो फिशेस के डायग्राम्स भी याद रखना है, जिसमें से एक हिप्पोपोटामस टाइप का दिख रहा है जो हिप्पोकैम्पस है जिसको सी हॉर्स कहते हैं, that is the marine fish, and second जो आपको एग्जाम्पल दिख रहा है वो कतला, कतला का है जो कि फ्रेश वाटर फिशेस के एग्जाम्पल में आती है। तो ये दोनों चीज़ें आपको याद रखना है। यानी टोटल एनसीईआरटी में Pisces की super class में चार डायग्राम्स दिए हैं आपको। कितने डायग्राम्स दिए हैं? चार। तो चार डायग्राम्स में से आपको याद रखना है दो डायग्राम्स जो आपने पहले स्टडी किए वो क्लास Chondrichthyes को बिलोंग करते हैं, जहां पर मैंने आपको बताया वो डायग्राम्स किसके हैं, और यहां पर भी दो डायग्राम्स आपको Osteichthyes क्लास के देखने को मिलेंगे, जिसमें से एक हिप्पोकैम्पस सी हॉर्स का है जो कि मरीन फिश है, जबकि दूसरा जो डायग्राम आपको दिख रहा है वो कतला कतला का है जो कि फ्रेश वाटर फिश का एग्जाम्पल है। अब आपको मैं एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ और बताना चाहता हूँ। कई बार ऐसे क्वेश्चन NEET एग्जामिनेशन में आते हैं जहां पर आपसे मछली के नामों को देकर पूछा जाता है कि ये मछली है या नहीं है, मतलब आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा, मैं आपको क्लियर कर देता हूं। Concept of tissue, uh, true fishes, concept of true fishes यानी कि आपको याद रखना है कि अगर किसी भी एनिमल के नाम में फिश लगा हुआ है तो ज़रूरी नहीं है वो ट्रू फिश हो, वो वास्तविक मछली हो। जैसे कि मैं आपको बता दूं, आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा इनमें से कौन सी ऐसी फिश है जो ट्रू फिश नहीं है, तो आपको वहां पर याद रखना है कि जो एनसीईआरटी ने कई एग्जाम्पल यूज किए हैं एनिमल्स के, स्पेशली कुछ एक्वाटिक एनिमल्स के डिफरेंट नॉन कॉर्डेट, तो उनमें आप नॉन कॉर्डेट्स में देखेंगे कि फिश नाम जरूर आ रहा है लेकिन वो ट्रू फिश नहीं है। जैसे for example jelly fish, jelly fish एक सिलेंट्रेटा का एग्जाम्पल है, ये ट्रू फिश नहीं है। ट्रू फिश हमेशा किस में आती है? क्लास Chondrichthyes में या क्लास Osteichthyes में, जिसको कलेक्टिवली super class किस में रखा गया है? Pisces में। तो आप याद रखें जेली फिश ट्रू फिश नहीं है। सेपिया, सेपिया को हम कटल फिश के नाम से जानते हैं, ये भी मोलस्का में आती है और ये भी ट्रू फिश नहीं है। ऑक्टोपस को भले ही हम डेविल फिश बोलते हैं लेकिन ये भी मछली नहीं है। स्टार फिश को हम लोग मछली नाम आ रहा है, फिश नाम आ रहा है, जिसको एस्टेरियास कहते हैं, काइनोडर्मेटा में आती है, लेकिन ये भी ट्रू फिश नहीं है। माइक्सिन जो हमने अभी कुछ देर पहले ही पढ़ा साइक्लोस्टोमेटा फाइलम में, और वहां उसको हैक फिश के नाम से हमने संबोधित किया, भले ही वो हमने कॉर्डेटा के अंदर पढ़ा, लेकिन आपको याद रखना ये भी ट्रू फिश नहीं है, ये साइक्लोस्टोमेटा में आती है। केवल और केवल ट्रू फिशेस हम लोग जो पढ़ते हैं वो किस पर्टिकुलर super class में आती हैं, तो आपको नाम याद रखना है Pisces. That means कि Pisces ही ट्रू फिशेस हैं, अदरवाइज किसी भी नॉन कॉर्डेट या कॉर्डेट फाइलम में अगर फिश वर्ड यूज हो रहा है पर वो Pisces super class को बिलोंग नहीं करता एनिमल, तो आप उसको ट्रू फिश कंसीडर्ड नहीं करेंगे। They are not true fishes. Thank you very much. आज का लेक्चर आपको समझ में जरूर आया होगा। तो आपको क्या करना है मैं फिर से बता देता हूं। आपको दो क्लासेस हैं, नंबर वन Chondrichthyes, जिसके आपको चार एग्जाम्पल याद रखना है। चार एग्जाम्पल में आपको मैं बता चुका हूं, ट्राइगॉन एक एग्जाम्पल हो गया इसका, जो हमने कैसे याद रखा, I still try, तो हमने ट्राइगॉन और इसको स्टिंग रे के नाम से जानते हैं। ग्रेट वाइट से याद रखा ग्रेट वाइट शार्क, और कार से याद रखा कार्केरोडॉन। तो ये हमने दो एग्जाम्पल सीखे Chondrichthyes के। फिर हमने एक और निमोनिक्स आपको दिया और उस निमोनिक्स में मैंने आपको बताया कि I saw Scotland, I saw Scotland dog in Chandigarh, तो वहां पर भी हमने कुछ एग्जाम्पल्स को सीखा Chondrichthyes के। उसके बाद हमने Osteichthyes के एग्जाम्पल्स को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया, marine, fresh water and aquarium, और तीनों कैटेगरीज के एग्जाम्पल मैंने आपको याद कराए। तो I hope कि आपने ये एग्जाम्पल्स का सेशन जो है वो बहुत एंजॉय किया होगा और आपको सभी एग्जाम्पल्स इजीली याद हो चुके होंगे। Thank you very much, धन्यवाद।